हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं black forest cake. Black forest cake की डिज़ाइन आपने तो काफ़ी सेम सेम देखा होगा, ऐसी सिंपल डिज़ाइन रहता है। आज मैं आपको एक नया डिज़ाइन बता रही हूँ जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो चलिए आज बनाते हैं हम black forest cake. Friends, welcome to my YouTube channel Aartipriya cooking hub. आप सभी का मेरे YouTube channel Aartipriya cooking hub में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ब्लैक फॉरेस्ट केक हम कैसे बनाते हैं। तो चलिए आज हम बनाएंगे ब्लैक फॉरेस्ट केक। तो उसके लिए हमें चॉकलेट बेस लेना है। इसे हम थ्री लेयर कट करेंगे। तो कट करने के लिए आपको क्या करना है, कटिंग नाइफ लेना है। उसके बाद जस्ट यहाँ आप जो नीचे का पोर्शन है आपको यहाँ से स्लोली स्लोली पूरा राउंड शेप कट करना है। उसके बाद आपको अंदर से कट करते जाना है। तो चलिए हम कट करते हैं। ये हमने कट कर लिया है। अब चलिए हम इसे बनाते हैं। तो हम एक बोर्ड ले लेंगे, इस पे हम अपना cake base रखेंगे। आपको शुगर सिरप बना लेना है। पानी में आपको शुगर ऐड करना है और उसे मिक्स कर लेना है। अगर आप मीठा चाहते हैं तो, अगर मीठा नहीं चाहते तो आप प्लेन वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसमें डालेंगे शुगर सिरप। ज़्यादा नहीं डालना है आपको, कम ही डालना है। ज़्यादा डालने से क्या है, गीला हो जाता है। तो अब हम क्रीम लेंगे और इसमें हम गनाश ऐड कर देंगे। इसमें हम गनाश मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे केक में डालेंगे। अब इसे आपको हल्के हाथों से पूरा केक में आपको लगाना है। चारों तरफ इसे स्प्रेड कर लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें फिर से थोड़ा गनाश ऐड करेंगे।
इसे भी पूरा स्प्रेड कर लेंगे। हम बना रहे हैं ब्लैक फॉरेस्ट केक, जो काफ़ी लोगों को पसंद होता है। अब ब्लैक फॉरेस्ट में क्या होता है, अंदर जो फिलिंग रहती है चेरी की रहती है, तो अब हम इसमें चेरी को बारीक बारीक कट करके इसमें डाल देंगे। पूरा डाल देना है। ये हमने डाल दी चेरी। अब हम सेकंड लेयर इसके ऊपर रखेंगे। ये मेरा छोटा केक है इसलिए मैंने इसका टू ही लेयर काटा है। अब इसे हम पहले साइड से इसे फिल करेंगे। साइड से इसे पूरा चारों तरफ से फिल कर देना है। ये हमने पूरा इसे क्रम कोट कर लिया है। क्रम कोट करने के बाद आपको अगर अच्छी फिनिशिंग चाहिए तो आपको इसे कम से कम 10 मिनट इसको आपको फ्रीजर में रख देना है, जिससे क्या है इसके जो क्रम रहते हैं ये सब इसमें अच्छे से एडजस्ट हो जाते हैं। और उसके बाद जब हम इसका आइस आइसिंग करते हैं, इसका जब हम पूरा डिज़ाइन करते हैं तो वो काफ़ी अच्छे से होता है। तो आपको ये बात हमेशा याद रखना है। चलिए अब हम इसे अच्छे से क्रीम कर देते हैं और डिज़ाइन बनाते हैं। तो इसे हम पहले साइड से क्रीम करेंगे। आज मैं आपको एक सिंपल सा सुंदर सा डिज़ाइन बताऊंगी। सिंपल है लेकिन बहुत प्यारा डिज़ाइन लगता है। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें, आप ज़रूर बनाएं, सभी को पसंद आएगा। आपको मेरा चैनल कैसा लग रहा है आप ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी अपना मुझे प्यार दें ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। और आप मेरे जितना भी सब केक के आइडियाज़ डिज़ाइन हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर कर सकूं। अब हम ऊपर में क्रीम स्प्रेड करेंगे।
इसे अच्छे से पैलेट नाइफ से स्प्रेड कर देना है और स्क्रेपर की सहायता से आपको साइड से प्लेन कर लेना है। आपको स्क्रेपर एक ही जगह रखना है और टर्न टेबल को घुमाना है, जिससे आपका केक अच्छे से बन सके। ये हमने साइड से कर दिया। ऊपर से आपको जो नाइफ में आपका क्रीम आएगा इसे आपको निकालना है फिर से। ऐसे ही करके आपको पूरा फिनिशिंग देना है। आप इसे कलर भी कर सकते हैं। मैंने वाइट रखा है, मैं सोच रही हूँ इसे थोड़ा सा लाइट रेड किया जाए, तो मैं इसमें थोड़ा सा रेड कलर डालूंगी। और आपको हमेशा ये याद रखना है कि आपको कभी भी जब भी आप केक बनाते हैं, केक की क्रीम में आपको फूड जेल कलर ही यूज़ करना है, क्योंकि लिक्विड कलर आपकी क्रीम ख़राब कर देती है। तो आपको हमेशा जेल कलर यूज़ करना चाहिए केक के लिए। तो हमने इसे कलर कर दिए हैं। अब आपको मैं एक सिंपल सा डिज़ाइन बता रही हूँ, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हमने थोड़ा क्रीम लिया, अब इसमें हम कलर डालेंगे। ये हमने रेड कलर जेल कलर लिया है। अब इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें। ये हमने इसे मिक्स कर लिया। अब यही आप पैलेट नाइफ से इसे थोड़ा लेंगे और जो साइड से हैं इसमें हमें बस यूं यूं इस तरीके से हमें पूरा कर देना है चारों तरफ। हमने इसे चारों तरफ से कर दिया है। अब हम इसमें पाइपिंग देंगे। पाइपिंग देने के लिए मैंने छोटा ही स्टार नोज़ल लिया है, इसे हम पाइपिंग बैग में डालेंगे। आप चाहे तो ऐसे डिज़ाइन भी बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे आप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ स्टार। चलिए फटाफट से हम इसमें स्टार्स बना लेते हैं।
आप यहाँ ऊपर भी स्टार बना सकते हैं। हमारा केक ये सिंपल सा डिज़ाइन रेडी है। इसमें हम क्या करेंगे, ये क्राउन्स आते हैं, ये बहुत सुंदर दिखता है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। आप इसे ऊपर यहाँ पे ऐसे लगा दें, इसे फैला दें। देखिए हमारा केक सिंपल सोवर कितना प्यारा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर अपने घर में ट्राई कीजिए। आज की आपको रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.